राधे राधे। तो आज Kartik मास का पहला दिन है। आशा करता हूं आप सबने बड़े उत्साह से एकादशी रखी होगी। ऐसे ही आगे उत्साह से बढ़ते रहिए, बड़ा आनंद मिलेगा। तो आज हम लोग श्री RadhaRas SudhaNidhi, जो कि प्रबोधानंद सरस्वती द्वारा कृत है और जो हमने अभी इसमें आप सबको लिंक भेजा, उसमें अनुवाद हमारे श्री श्री गुरुदेव श्री श्री 108 अनंत दास बाबा जी द्वारा किया गया है। तो ये एक लीला का शास्त्र है और जैसे कि हम जब भूमिका पढ़ते हैं तो भूमिका का पहला ही श्लोक बहुत बढ़िया और जबरदस्त है। ये श्लोक भी कहीं कहीं जगह बोला गया। एक बार गोपाल भट्ट गोस्वामी जी ने भी अपने एक शिष्य को Vrindavan में बुलाने के लिए ये श्लोक लिख के भेजा था। अनाराध्ये Radha पदाम्बुज रेणु अनाश्रिते वृंदाटवी तत्पदांकम असंभाष्ये तद्भाव गंभीर चित्तान कुता श्याम सिंधु रस स्यावगहा। इस श्लोक के साथ बाबा ने इसकी भूमिका का प्रारंभ किया। अनाराध्ये Radha पताम्बुज रेणु, जिसने श्रीमती Radha रानी की महिमा को जाना ही नहीं, जिसने श्री Radha रानी की पूजा अर्चना की ही नहीं, अनाराध्ये Radha पदाम्बुज रेणु, केवल Radha रानी नहीं, Radha रानी के चरणों की जिसने कृपा प्राप्त की नहीं, Radha रानी के चरणों को जिसने पूजा ही नहीं, अनाश्रिते वृंदाटवी तद पदांकम, और ऐसे Vrindavan की भूमि जिसके पग पर पर श्री Radha रानी और श्री Krishna के पदांकित हैं, मतलब उनके चरणों के निशान हैं जिस भूमि पर, जिस Vrindavan भूमि पर, अगर उस Vrindavan का किसी ने आश्रय लिया ही नहीं, मतलब समझे आप कि जिसने कभी Radha रानी को पूजा ही नहीं और जिसने Vrindavan का आश्रय लिया ही नहीं, असंभाष्य तदभाव गंभीर चित्तान, और जो वहां पे रहने वाले संत हैं उनकी उसने कभी इज्जत की ही नहीं, उनको कभी सराहा ही नहीं, उनको इस दृष्टि से देखा ही नहीं कि ये संत हैं और ये हमें यहां से लेके जा सकते हैं। कुतः श्याम सिंधु रस स्यावगहा, कुतः श्याम सिंधु, ऐसे लोगों को श्याम सिंधु रस मतलब जो Krishna रस भाविता भक्ति है, ऐसे लोगों को उस भाव के समुद्र का कुछ भी स्वाद क्या आएगा। कुतः कुतः श्याम सिंधु रस स्यावगहा, रस श्याम सिंधु, श्याम के रस का जो सिंधु है, श्याम के रस के सिंधु के एक बूंद का स्वाद भी आपको नहीं आ सकता अगर आपने श्रीमती Radha रानी के चरणों की आराधना नहीं करी, अगर आपने Vrindavan का आश्रय नहीं लिया और अगर आपने Vrindavan में रहने वाले संतों का आश्रय ग्रहण नहीं किया या उनको कभी आपने उनकी सेवा नहीं करी तो। तो इस बड़े सुंदर श्लोक के साथ भूमिका की प्रारंभ करी और जैसे कि हमने पुरुषोत्तम मास में चर्चा करी थी तो पुरुषोत्तम मास में हमने ग्यारहवें स्कंद की चर्चा करी थी। श्रीमद् भागवतम के ग्यारहवें स्कंद जो कि उद्धव गीत है, उस उद्धव गीत में हमने सारी तत्व की चर्चा करी थी और इस समय हम जो चर्चा कर रहे हैं वो लीला की चर्चा है। भाव राज्य में दो वस्तु होती हैं, दो प्रमुख वस्तु हैं, एक तत्व और दूसरी लीला। तो तत्व पे हम लोग चर्चा पहले ही कर चुके हैं। तत्व क्या कार्य करता है? तत्व हमारा पात्र बनाता है, हमारे हृदय को पात्र बनाता है कि उसमें लीला आ सके। अगर आपको अमृत ग्रहण करना है तो उस अमृत के लिए पहले आपके पास पात्र होना चाहिए। अगर पात्र ही नहीं है तो किस प्रकार वो अमृत ग्रहण करोगे? अमृत कैसे ग्रहण किया जाता है? अमृत को एक पात्र में ग्रहण किया जाता है। कोई हाथ से अमृत लेके नहीं पान करता, क्योंकि सारा अमृत तो गिर जाएगा अगर आपने हाथ से पान किया। ये कोई पानी नहीं है कि ऐसे मिल रहा है, आपने हाथ लगाया, चलो जो गिर गया गिर गया, जो आ गया आ गया। अमृत है। अमृत की दो चार बूंदें मिलती हैं तो व्यक्ति एक पात्र लेके जाता है। तो ऐसे ही हमारी पात्रता कैसे तैयार होगी? पात्रता तैयार होती है तत्व से। तो तत्व की हम लोगों ने चर्चा करी पुरुषोत्तम मास में ग्यारहवें स्कंद के उद्धव गीता में। भगवान ने दो बार ज्ञान दिया, पहले अर्जुन को ज्ञान दिया जिसको बोला गया भगवत गीता, और दूसरा उद्धव को ज्ञान दिया जिसको बोला गया उद्धव गीता। भगवत गीता में भगवान ने बेसिक्स सारे बताए, जीव को कैसे चलना चाहिए, जिसे मैं हमेशा बोलता हूं ये एक मैनुअल है कि व्यक्ति को कैसे चलना चाहिए। जैसे हर मशीन के साथ मैनुअल मिलती है, ऐसे मैनुअल मिली है हर मनुष्य को कैसे चलना चाहिए। इसका कोई संप्रदाय से लेना देना नहीं है। जो जीव है, जो मनुष्य है, मनुष्य योनि में उस मनुष्य का जीवन कैसे चलना चाहिए वो भगवत गीता में बताया। और उससे भी फिर अगर कोई एडवांस स्टडी है तत्व की तो वो उद्धव गीता है। तो उद्धव गीत से हम लोगों ने अपनी पात्रता तैयार करी। अब पात्रता तो कभी ग्रहण नहीं की जाती ना, जैसे मान लीजिए आप एक बड़ा सुंदर चांदी का कटोरा लाए, अब क्या करोगे उस चांदी के कटोरे का? क्या करोगे अगर उसमें पदार्थ ही नहीं है तो? कटोरा थोड़े ना कोई खाएगा, खाने के लिए तो पदार्थ चाहिए। तो वो पदार्थ, वो अमृत क्या है? वो लीला है। और ये जो शास्त्र है RadhaRas SudhaNidhi, ये लीला प्रधान है। इसमें तत्व आएंगे, छोटे मोटे आएंगे, पर मुख्यतः इसमें लीलाओं का वर्णन किया गया है। और भगवान की जो लीलाएं हैं वो तो अनंत हैं। श्रीमद् भागवत में भी बड़ी सारी भगवान की लीलाओं का वर्णन है। भगवान के कई कई अवतार हैं, मुख्य भगवान के 24 अवतार हैं। उन सारे 24 अवतारों की लीला श्रीमद् भागवत में वर्णन की गई। उसमें से भी मुख्य 10 अवतारों का वर्णन किया गया श्रीमद् भागवतम में। अब उसमें से भी जो सबसे मुख्य अवतार है वो है श्री Krishna अवतार, जो सारे अवतारों का अवतारी है जो, तो वो मुख्य अवतार हैं Krishna अवतार। इसीलिए आप श्रीमद् भागवत में देखोगे सबसे बड़ी चर्चा अगर किसी की हुई तो वो Krishna अवतार की हुई।
तो Krishna अवतारों में सबसे जो बड़े अवतारी हैं वो है भगवान श्री Krishna. लीला की अगर हम चर्चा करें तो अभी हमने तत्व की चर्चा करी थी, अब लीला की चर्चा करेंगे। और प्रारंभिक में भूमिका इसकी मैं आपको बता रहा हूं कि जब लीला की चर्चा करेंगे तो सबसे पहले चौबीस अवतारों की लीला, फिर उसमें भी दस अवतारों की लीला, फिर उसमें भी मुख्य अवतारों की, और उसमें भी Krishna लीला। और Krishna लीला की जब हम चर्चा करते हैं तो Krishna लीला के भी तीन भाग हैं। Krishna लीला मथुरा में भी है, Krishna लीला dwarka में भी है और Krishna लीला Vrindavan में भी है। और Krishna लीला में भी कई कई प्रकार से आस्वादन हो सकता है, जिसमें पांच प्रकार से मुख्य आस्वादन होता है। एक शांत भाव से, दास्य भाव से, साख्य भाव से, वात्सल्य भाव से और माधुर्य भाव से। अब उसमें सबसे सर्वश्रेष्ठ भाव जो है वो माधुर्य भाव है। शांत भाव तो Vrindavan में होता ही नहीं, दास्य भाव से तो शुरू होता है, वो सबसे नीचे वाला भाव तो Vrindavan में है ही नहीं, वो वैकुंठ आदि लोकों में होता है। तो जो सबसे ऊपर का भाव है वो है माधुर्य भाव। अब माधुर्य भाव भी तीनों में है, मथुरा में भी माधुर्य भाव है, dwarka में भी माधुर्य भाव है और Vrindavan में भी मुख्य भाव है, माधुर्य भाव है। और Vrindavan का लेकिन जो माधुर्य भाव है वो सबसे उच्चतम माधुर्य भाव है। क्यों? क्योंकि उसमें बिल्कुल ऐश्वर्य है ही नहीं, ऐश्वर्य शून्य माधुर्य है। अब आप देखो, जैसे आपका कोई आ, समझ लीजिए कोई प्रियतम है और वो प्रियतम जो है वो बहुत बड़ा व्यक्ति है, जैसे मान लीजिए कहीं का कोई चीफ मिनिस्टर है या प्राइम मिनिस्टर है, और वो जब आपसे मिलने आए तो उसका उसके साथ तीन गाड़ियां साथ में आए, एक गाड़ी आगे बॉडीगार्ड की, एक गाड़ी पीछे बॉडीगार्ड की, और वो आपसे मिलने के लिए आए, सामने खड़े हुए, हाँ जी चर्चा कीजिए, बैठिए। और कॉफी पे भी मान लीजिए आपके साथ टेबल पे बैठे तो दो गार्ड आगे और दो गार्ड पीछे खड़े हैं। तो महाराज वो माधुर्य वाली बात बनती नहीं, ये माधुर्य फिर ठीक से आस्वादन नहीं हुआ, इसमें ऐश्वर्य साथ में आ गया कि दो गार्ड इधर खड़े, दो गार्ड इधर खड़े। तो जो प्रियतम का मिलन है आपस में, प्रिय प्रियतम का, ये कोई अच्छा मजा वाली बात नहीं है कि इसमें दो दो गार्ड साथ में खड़े हुए हैं, वो मिलना तो एकांत में होना चाहिए। तो इसी प्रकार से जिसमें बिल्कुल ऐश्वर्य ना हो, एकदम पूर्ण रूप से माधुर्य हो, ऐसा मिलन कहां होता है? ऐसा मिलन Vrindavan में होता है। तो इसीलिए सबसे उच्चतम माधुर्य लीला जो है वो Vrindavan की माधुर्य लीला है। अब Vrindavan में भी तीन प्रकार की लीलाएं होती है। एक लीला होती है कुंज में, एक होती है निकुंज में, और एक होती है निभृत निकुंज में। अब कुंज में क्या है? माधुर्य लीला है, इसमें ऐश्वर्य तो नहीं है, लेकिन कुंज में क्या है कि कुंज में सखा भी हैं सारी, और पूर्णमासी भी आ जाती हैं, और बड़ी बड़ी गोपियां भी आ जाती हैं, गौए भी हैं, गौआ चरा रहे हैं, गोष्ठ लीला कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, ये सब कुंजों में होता है। सखियां भी हैं मगर साथ में सखा भी है।
अब मान लीजिए प्रिय प्रिय तब मिले, लेकिन जो लड़का आया उसके बड़े सारे तीन चार दोस्त भी साथ में है, तो फिर मिलन में वो आनंद नहीं आया। तो इसीलिए ऐसा मिलन जो है वो कुंज का मिलन है। अब कुंज से ऊपर एक निकुंज का मिलन है। निकुंज का मिलन किस प्रकार का है कि उसमें सखो आदि का तो प्रवेश नहीं होता। प्रवेश नहीं होता का तात्पर्य कि उन्हें मना नहीं किया जाता। ऐसे Vrindavan में कहीं नहीं होता कि ना ना भाई यहाँ पे आप नहीं आओगे, आप, आपकी एंट्री नहीं है यहाँ पे, इस प्रकार से नहीं। वो ऐसे समय पे की जाती है, ऐसे छुपके से की जाती है कि सखाओं को पता ही नहीं है। सखाओं से बीच में से भगवान निकल के गए और निकुंज में पहुंच गए। तो जो निकुंज में पहुंचे उसमें लेकिन सखियां भी हैं, मंजरियां भी हैं, किशोरी जी भी हैं। भगवान श्री Krishna के साथ Radha रानी भी है, Radha रानी की सखियां भी हैं और मंजरियां भी हैं। यहाँ पे जैसे बताया गया कि पांच प्रकार की सखियां होती हैं, सखी, नित्य सखी, प्राण सखी, प्रिय सखी और परम पृष्ठ सखी। ये पांचों प्रकार की सखियां वहां पे मौजूद हैं। और जो ये पांच प्रकार की सखियां हैं, इनमें तीन प्रकार के भाव होते हैं, Krishna स्नेह आदि का, सम स्नेह आदि का और Radha स्नेह आदि का। Krishna स्नेह आदि का कौन सी सखी है? जिनकी Krishna से प्रीति ज्यादा है और Radha रानी से कम है। ये सारी सखियां जो होती हैं ये नंदगांव की होती हैं जनरली, क्योंकि नंदगांव से हैं इसलिए इनकी प्रीति Krishna से ज्यादा है। सम स्नेह आदि का वो होती हैं जिनकी प्रीति Radha रानी से भी उतनी है और Krishna से भी उतनी है, मतलब दोनों से बराबर की दोस्ती है, Krishna से भी दोस्ती बराबर की और Radha रानी से भी बराबर की। और Radha स्नेह आदि का सखी वो होती हैं जो Radha रानी की सखियां हैं, वो Krishna से केवल इसलिए जाके मिलती हैं, वो Krishna का श्रृंगार केवल इसलिए करती हैं क्योंकि किशोरी जी को अच्छा लगे, हमारी स्वामिनी को अच्छा लगे, इसलिए। तो ये जो सखियां होती हैं ये होती है प्राण सखियां और नित्य सखियां। ये प्राण सखियां और नित्य सखियों को ही मंजरी या किंकरी स्वरूप में बोला जाता है। यही मंजरी भाव के हम लोग उपासक हैं। किनके? प्राण सखी और नित्य सखी, ये मंजरी भाव की उपासक हैं। इनकी स्वामिनी जो है वो किशोरी जी हैं मुख्य रूप से। इनमें क्या फर्क है इनमें और सखियों में? सखियों का Krishna के साथ अंग संग होता है, होता Radha रानी को सुख देने के लिए ही है सारी क्रिया सखियों की भी। जैसे ललिता विशाखा आदि सखी हैं तो उनका Krishna के साथ भी अंग संग होता है, पर जो मंजरियां हैं उनका किसी भी हाल में Krishna के साथ अंग संग नहीं होता। वो केवल किशोरी जी का Krishna के साथ अंग संग करा के ही प्रसन्नता का आभास करती है और शतकोटि प्रशंसा उन्हें प्राप्त होती है, शतकोटि आनंद प्राप्त होता है। शतकोटि किन से? किशोरी जी का जब श्यामजू से मिलन हुआ तो जो किशोरी जी को आनंद आया उससे सौ गुना ज्यादा आनंद मंजरी को आया।
समझ गए? इस प्रकार का आनंद होता है। तो इसीलिए उनकी प्रस... अब कोई एक रुपया क्यों लेना चाहेगा जब उसको सौ रुपए मिलते हैं तो? तो इसीलिए उनका आनंद किशोरी जी के साथ मिलन कराने में ही है श्याम जी का। और सारी व्यवस्था देखना, सब करना, उनकी शैया तैयार करना, उनका निकुंज तैयार करना, उनका महल तैयार करना, उनके निवृत्त निकुंज में जाके सारी फूलों की व्यवस्था करना, सज्जा की व्यवस्था करना, पीने की व्यवस्था करना, खाने की व्यवस्था करना, ये सारी मंजरियों की प्रमुख सेवा होती है। किशोरी जी का श्रृंगार करना कि वो किस प्रकार से आज दिखनी चाहिए, उनके वस्त्रों की सिलेक्शन करना, आज किस प्रकार के वस्त्र पहनने चाहिए, श्यामजू के भी किस प्रकार के वस्त्र होंगे, कई बार ये भी मंजरियाँ आपस में डिसाइड करके सेवा करती है। तो इसीलिए ये सारी सेवाएँ जो हैं ये मंजरियों की सेवा के अनुगत में आती है। तो हम लोग चर्चा कर रहे थे कि तीन प्रकार से कुंज हैं, एक कुंज, एक निकुंज और एक निभृत निकुंज। तो कुंज में सखा इत्यादि हैं, निकुंज में सारी सखियाँ मंजरियाँ सब हैं, पाँचों प्रकार की सखियाँ हैं। सखा नहीं है, यहाँ वात्सल्य भाव के लोगों का प्रवेश नहीं है, साख्य भाव के लोगों का प्रवेश नहीं है, केवल माधुर्य भाव की सखियों का। अब जो निभृत निकुंज है, निभृत निकुंज एक ऐसी व्यवस्था है निभृत निकुंज की कि वहाँ पे केवल श्यामजू और किशोरी जी का मिलन होगा, केवल अकेले में, बिल्कुल पर्सनल मीटिंग निभृत निकुंज में। लेकिन तब भी उसमें मंजरियों का प्रवेश है। क्यों? क्योंकि मंजरियाँ तो किशोरी जी की परछाई की तरह है, एकदम साथ ही रहती हैं, और उनसे उनको ऐसा नहीं लगता कि ये मेरे कोई आ, कोई बाहर का व्यक्ति है, एकदम बिल्कुल ऐसे जैसे अपनी परछाई कोई किसी को मैटर नहीं करती। अब कोई किसी से मिलने जाए और वो लाइट के प्रकाश में उसकी छाया आ रही है तो ये तो अरे ये तो छाया आ गई, अभी अभी नहीं मिल सकते, ऐसे थोड़ी कोई सोचता है। इसी प्रकार से मंजरियाँ हैं, मंजरियाँ हैं या नहीं हैं, उन्हें उनके दिमाग में ऐसा नहीं आता कि कोई बाहर का व्यक्ति है। अब जैसे अपने साथ की सखी हो, हम चाहे कितनी भी प्रीति रखते हो, पर जब हम अपने प्रियतम से मिलने जाएँगे तो उस उस समय तो फिर साथ बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड भी हो तब भी लगता है कि ये ना हो अभी इस टाइम पे। तो इसी प्रकार से ललिता विशाखा आदि सखियाँ भी संकोच करती हैं निवृत्त निकुंज में जाने का। आपस में एक अंडरस्टैंडिंग है, मना नहीं किया जाता कि आप आ नहीं सकते। कई लोग इस प्रकार से बोलते हैं अच्छा ऐसी कौन सी जगह है ललिता विशाखा आदि सखी का प्रवेश नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है कि प्रवेश नहीं है। Vrindavan में ये बात बोलना बड़ी गलत है कि ये यहाँ आ नहीं सकती, ये कर नहीं सकती, प्रवेश नहीं है, ऐसा नहीं है। ऐसा स्वभाव बना हुआ है कि वो जाएँगे नहीं। अब मेरी बेस्ट फ्रेंड जो है वो अपने हस्बैंड के साथ बेडरूम में लेटी हुई है तो मैं क्यों जाऊँगा उसमें, है ना? तो मैं अपने आप से नहीं जाऊँ, व्यवहारिक है, स्वाभाविक है। तो इसी प्रकार से सखियाँ आती नहीं, और सखियाँ ही बल्कि सेवा कराती हैं मंजरियों के द्वारा। वो सखियाँ मंजरी को बोलते अरे तू जाके कर दे, अरे रति तू जाके कर दे, अरे तुलसी तू जा, तू जाके ये कर दे, क्योंकि उन्हें पता है कि इनका तो एकदम माइंड ही नहीं करेंगी वो। ये ऐसी हैं कि Radha रानी की जैसे छोटी बहन है, और क्योंकि इनका Krishna से अंग संग में बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं है और कभी किया नहीं है, तो और बिल्कुल ऐसे लगता है कि ये तो एकदम अपनी परछाई की तरह, इनका तो इस इस मामले में जैसे हम बोलते हैं अरे ये तो इस अबोध है, इसको तो इस बात का ज्यादा बोध ही नहीं है, इस प्रकार से। तो इसीलिए मंजरियों का प्रवेश निवृत्त निकुंज में हो सकता है। और अब हम जो RadhaRas SudhaNidhi की चर्चा करने जा रहे हैं, ये निवृत्त निकुंज की बातें हैं, ये गूढ़ बातें हैं, ये सबरों के बीच में इस प्रकार से होनी भी नहीं चाहिए। ये तो बिल्कुल अपनों के बीच में जो इस भाव को समझते हो, और जनरली जो इस भाव को नहीं समझते उनका फिर ज्यादा इंटरेस्ट भी नहीं बनता, वो सुनते नहीं, इस बात को समझते नहीं। तो इसलिए एक तो Vrindavan की बात और फिर निभृत निकुंज की बात, और फिर बता कौन रहे हैं? प्रबोधानंद सरस्वती। ये प्रबोधानंद सरस्वती कौन है? ये प्रबोधानंद सरस्वती वती ही प्रकाशानंद सरस्वती है। हम लोग गौर लीला पे अभी चर्चा कर रहे हैं और अभी तो जहां हम पहुंचे हैं अभी काफी लंबा समय लगेगा प्रकाशानंद सरस्वती तक जाने में, हो सकता है छह महीने और लग जाएं जब तक हमें प्रकाशानंद सरस्वती जी मिले। तो प्रकाशानंद सरस्वती जी जब महाप्रभु को मिले तो काशी में, तो प्रकाशानंद सरस्वती उस समय सबसे चोटी के सन्यासी थे, सबसे ऊपर के टॉप के मायावाद सन्यासी। ये मायावाद का प्रचार करते थे। तो महाप्रभु को ये सुहाते नहीं थे। इनकी पहले भी एक दो बारी बड़े चैलेंजिंग वे में चिट्ठी पत्र हुआ महाप्रभु के साथ। ये बोलते थे पता नहीं कौन है ये जो नाचने गाने वाला लोगों को पागल कर रहा है, ये प्रकाशानंद सरस्वती। ये महाप्रभु को बोलते थे ये पता नहीं कौन बावला है, लोगों को पागल बना रहा है अपने जादू से, इधर उधर लोगों को ऐसे बहला रहा है, फुसला रहा है, कभी अगर हमारे पास आया तो हम बताएंगे। और कितनी बड़ी अवस्था में थे प्रकाशानंद सरस्वती। बोलते जब वो मान लीजिए अगर प्रकाशानंद सरस्वती घर से निकले, बस घर से निकले और मंदिर तक जा रहे हैं, तो बीस चालीस हजार भक्त पीछे चल पड़ते थे इनके। सॉरी, बीस चालीस हजार भक्त नहीं, बीस चालीस हजार सन्यासी। सन्यासी ऐसे व्यक्ति का क्या प्रभाव होगा कि जब वो निकल के कहीं जाता है तो तीस तीस चालीस चालीस हजार सन्यासी उनके पीछे चलते हैं। लाखों लाखों सन्यासियों की सभा बैठती थी जिसमें ये बैठ के अपना प्रवचन करते थे। तो बहुत उच्च उस समय के मतलब शिखर पे थे प्रकाशानंद सरस्वती। और उन प्रकाशानंद सरस्वती को किस प्रकार महाप्रभु ने प्रबोधानंद सरस्वती बना दिया, किस प्रकार उनका मायावाद खत्म कराया, किस प्रकार उनको भी भरी गलियों में काशी की नचवाया। जो ये बोलते थे कि ये सन्यासी कोई नाचा करते हैं, ये तो सन्यासी नहीं है, ये जो नाच रहा है ये सब हल्ला गुल्ला कर रहा है। अरे सन्यासी होके तो वेदांत पढ़े जाते हैं, ऐसे थोड़े ना कि हरे नाम संकीर्तन पे नाचा करते हैं।
बड़ी प्रसिद्ध बातचीत है इनकी। इन्होंने महाप्रभु को बोला कि अरे आप चैतन्य महाप्रभु, आप तो देख, जब इनको देखा था तो देखने के प्रभाव से ही पचास परसेंट बत्ती तो गुल हो गई थी प्रकाशानंद सरस्वती जी की, केवल देखने मात्र से। जो बोलते थे ये एक बार मेरे सामने आए, उन्होंने केवल देखा ही था, अभी तो देखने से ही पचास परसेंट काम तो हो गया था। तो उन्होंने पूछा महाप्रभु को कि चैतन्य महाप्रभु आप जो है, आपको देख के तो लगता है आप में बड़ा तेज है, अरे आप वेदांत क्यों नहीं पढ़ते, ये क्या हरि नाम संकीर्तन करते नाचते डोलते फिरते हो? तो महाप्रभु ने बोला भाई मेरे गुरुजी ने बोला था कि तुम बड़े मूर्ख हो, तो मुझे उन्होंने मूर्ख जान के बोला बस तुम हरि नाम संकीर्तन किया करो और तुम्हारे बस का कुछ है नहीं। प्रकाशानंद सरस्वती जान गए कि ये ये मेरे को बहका रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि इतना तो देखने से पता लग गया जिसके भीतर इतना तेज निकल रहा है, जिसके भीतर से वो कोई मूर्ख नहीं हो सकता। बिठाया उन्हें अपने बीच में, खैर लंबी चर्चा है तो, लेकिन कुछ ही पल में महाप्रभु ने ऐसा कर दिया कि नील माधव के अगले दिन दर्शन करने गए थे और बाहर आके नाचने लगे थे, वो भी हरिनाम संकीर्तन में। तो उनके लाखों के अनुयायी जो ये देखते थे और सुनते थे कि ये चैतन्य महाप्रभु को बोलते हैं कि पता नहीं कौन बावला है, ये नाच रहा है, गा रहा है, सन्यासियों को शोभा देता है ऐसे नाचना गाना, वो नाचने गाने लगे थे। और बाद में बोलते थे कि मोक्ष नाम से भी मैं अपने कान पकड़ लेता हूं, ना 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 मुझे ये सब नहीं, मेरे को तो प्रेम चाहिए। और उन्हीं प्रकाशानंद सरस्वती ने फिर जब प्रबोधानंद सरस्वती बन गए तो ये RadhaRas SudhaNidhi शास्त्र लिखा, Vrindavan महिमामृत लिखा, बड़ा प्रसिद्ध शास्त्र है Vrindavan महिमामृत। Vrindavan की महिमा का गान किया इन्होंने। अगर आप Vrindavan महिमामृत के कुछ श्लोक भी पढ़ लोगे तो Vrindavan की प्रति जो आपकी दृष्टि है वो बदल जाएगी, वहां जाने का स्वाद अलग हो जाएगा Vrindavan जाने का। तो अब इसमें कई विरोधाभास की भी बातें हैं, कई लोग इस प्रकार से भी बोलते हैं, मैं उस पर अभी ज्यादा चर्चा नहीं कर रहा। कई लोग इस प्रकार से बोलते हैं कि अरे Radha रानी को तो केवल महाप्रभु नहीं ज्यादा इमोशनल होके उनका नाम लिया, कहीं भागवतम में तो इनका नाम लिया ही नहीं गया, उनकी चर्चा ही नहीं हुई Radha रानी के, कौन जानता है Radha रानी कुछ है भी कि नहीं है, इस प्रकार से भी कई लोग बोला करते हैं। तो उसका भी जवाब देने के लिए यहाँ श्री गुरुदेव ने बताया कि सामवेद, ऋग्वेद, तीन प्रकार के ये जो हमारे वेद हैं, इन तीनों वेदों में, सामवेद, ऋग्वेद और यजुर्वेद, इन तीनों वेदों में श्री Radha रानी का वर्णन किया हुआ है। भागवतम में वर्णन क्यों नहीं किया? वो वृहद भागवतम में सनातन गोस्वामी ने बताया कि जब परीक्षित महाराज अपनी मैया से मिलने गए शुकदेव गोस्वामी से भागवतम सुनने के बाद, तो उन्होंने अपनी मैया को बताया कि मैया उन्होंने पूरी भागवतम सुना के भी किसी गोपी का नाम नहीं लिया। मेरे गुरुदेव सुखदेव गोस्वामी महाराज ने क्यों नाम नहीं लिया? क्योंकि अगर वो उनकी प्रेम की अग्नि की एक छटा भी उनके भीतर आ जाती तो वो मूर्छित हो जाते मैया, वो उस प्रेम में समाधि लग जाती और मेरा तो समय निकल जाता। मेरे पास तो केवल सात दिन है और महीनों महीनों की तो समाधि लग जाती थी एक बार किसी गोपी का नाम लेके। पर पर मैया, उन्होंने जब रासलीला की बात करी तो रासलीला में उन्होंने एक प्रमुख गोपी की बड़ी गान करी। उन्होंने बताया कि उन सारी गोपियों के सम्मुख एक गोपी थी जो बीच में रही और वो एक प्रमुख गोपी की जिसकी उन्होंने कीर्ति स्थापित करी। मैं समझ गया था मैया वो और कोई नहीं, वो श्रीमती Radha रानी है। इतना तो परीक्षित महाराज समझ गए थे श्रीमद् भागवतम सुन के, लेकिन आज भी कई मूर्ख ऐसे हैं जो समझ नहीं पाए और वाद विवाद की बात करते हैं। तो कोई भी ऐसा शास्त्र नहीं है जिसमें किशोरी जी का वर्णन ना किया गया हो। आदि वेदों से लेके उपनिषदों तक सब जगह Radha रानी का वर्णन किया गया। फिर कई लोग इस प्रकार से चर्चा करते हैं कि नहीं, प्रकाशानंद जी जो हैं वो प्रबोधानंद नहीं थे, या फिर कई लोग इस प्रकार की भी चर्चा करते हैं कि प्रबोधानंद जी ने तो ये लिखी नहीं है, ये तो अलग अलग संप्रदाय के लोग बोलते हैं हमारे संप्रदाय के गोस्वामी ने लिखी है, ये तो हमारे संप्रदाय के गो... असल में ये इतना अतुलनीय शास्त्र है कि दूसरे संप्रदाय के लोग इसको अपना बना के बांटना चाहते हैं कि ये हमारे संप्रदाय की चीज है, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि इसे पढ़े बिना इसे पढ़े बिना किशोरी जी की कृपा प्राप्त हो जाए। ये ऐसा शास्त्र है RadhaRas SudhaNidhi. अब दूसरे जो मतलब जो हमारी परंपरा का नहीं है, दूसरी परंपरा का शास्त्र हम बोले कि नहीं जी आप ये नहीं, आप ये पढ़ के आओ तो आपको सही से Radha रानी का पता लगेगा, तो उसमें उनको लगता है कि नहीं हमारी परंपरा की हानि होती है। तो खैर इन संकीर्णताओं में मैं फंसना नहीं चाहता, इसलिए मैं इसका बहुत ज्यादा वर्णन नहीं कर रहा। इसको छोड़ें, क्योंकि हम परंपरा की, इस परंपरा की हम तो जानते हैं कि ये हमारी परंपरा की है, क्योंकि बहुत सारे उसके प्रूफ दिए गए कि ये हमारे प्रबोधानंद सरस्वती जी नहीं लिखी है और प्रबोधानंद सरस्वती प्रकाशानंद सरस्वती है। भूमिका में भूमिका में इसका विवरण दिया गया है, पूर्ण रूप से इसका विवरण किया गया है कि उन्होंने ही लिखी, और वो जो बोलते हैं कि ये इन्होंने नहीं, ये तो हमारे संप्रदाय के इन्होंने लिखी, वो उनके इन संप्रदायों की संकीर्णताओं में नहीं, हमें तो किशोरी जी का प्रेम प्राप्त करना है कि नहीं, हमें और क्या करना है, किशोरी जी का प्रेम प्राप्त करना है, तो वो RadhaRas SudhaNidhi में से पूर्णता मिलेगा। ये कार्य वो करते हैं जो महाप्रभु को मानने से मना करते हैं।
महाप्रभु के ही तो पार्षद है प्रकाशानंद सरस्वती जी। अब अगर वो ये कह दें कि प्रबोधानंद सरस्वती जी ने ये लिखी है तो फिर प्रबोधानंद सरस्वती ने लिखी है तो प्रबोधानंद सरस्वती कहां से आए, उनको किसने भक्त बनाया? तो महाप्रभु ने बनाया, तो फिर चैतन्य महाप्रभु को भी मानना होगा। अब चैतन्य महाप्रभु को मानना नहीं चाहते दूसरे संप्रदाय के लोग, तो उनको मानना नहीं चाहते, इसलिए उन्होंने क्या किया, दो सौ बहत्तर श्लोक हैं इसमें, पहले श्लोक में और आखिरी श्लोक में श्रीमन महाप्रभु की चर्चा की गई है। तो पहला श्लोक और आखिरी श्लोक हटा के दो सौ सत्तर श्लोक ले लिए कि भैया महाप्रभु का कहीं नाम ना आए। तो इस प्रकार से जो चलाकियां करके ऐसे करके वैसे करके ये ली गई, मैं इन सब में फंसना नहीं चाहता, पर क्योंकि भूमिका में ये सब विवरण दिया गया है और कई जो दूसरे कोटि के व्यक्ति हैं कि भाई नहीं इधर की है उधर की है, उनके लिए ये जब शास्त्र लिखा जाता है तो सब प्रकार से चर्चा की जाती है। जैसे हमने श्रीमद् भागवतम सुना तो कितने कितने तत्वों की और उसकी, हालांकि हम लोग अगर प्रेम की राह पे चले तो इतने सारे तत्वों से हमारा क्या लेना देना, पर तब भी तत्वों में सारी सिद्धांत की रचना, सारी सिद्धांत का वर्णन किया जाता है। मैं कौन हूं, मेरा क्या संबंध है, और वो कई सिद्धांत तो जरूरी है, पर कई सिद्धांत ऐसे हैं कि प्रेम की राह में उन सिद्धांतों का कोई लेना देना ही नहीं है, लेकिन तब भी हर तरीके के व्यक्ति के लिए ये बात समझाई जाती है कि संपूर्ण रूप से सबको समझ में आए। तो यहां पे ये चर्चा भी की गई। तो अब खैर ये प्रकाशानंद सरस्वती ही प्रबोधानंद सरस्वती बने और प्रबोधानंद सरस्वती द्वारा रचित, जो कि श्रीमन महाप्रभु के कृपा पात्र थे, उन्होंने RadhaRas SudhaNidhi, जो कि एक मुख्य रूप से लीला शास्त्र है, इसकी कल हम लोग पहले श्लोक से चर्चा करेंगे। जय राधे।